अस्सलाम वालेकुम। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं haematology haematology Hoffbrand से पढ़ेंगे, ठीक है। और जो जो पॉइंट्स आपको ना समझ आए आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में पूछना है। और अगर आपको कोई टॉपिक की वीडियो चाहिए Mlt से रिलेटेड तो आप वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और उस पर वीडियो बना लेंगे फिर। तो हम शुरू करते हैं Haematopoiesis से। Haematopoiesis क्या होता है? हीमेटो का मतलब होता है ब्लड और पोइसिस का मतलब होता है formation. The process of formation of blood cells is known as hematopoiesis. ऐसा प्रोसेस जिसमें ब्लड सेल्स बनते हैं उसे कहते हैं Haematopoiesis. Haematopoiesis कहाँ पे होती है, Haematopoiesis कौन बनाता है, हम ये सब कुछ डिस्कस करेंगे, ठीक है। Haematopoiesis किससे स्टार्ट होती है, तो वो होते हैं स्टेम सेल्स। ऐसे सेल्स जो दूसरे सेल्स की प्रोडक्शन कराते हैं, ठीक है, और उनका नंबर को मेंटेन रखते हैं, उनको कहते हैं स्टेम सेल्स। तो स्टेम सेल्स जो होते हैं ये हमारे पास डिफरेंट साइट्स पे होते हैं, ठीक है। जैसे कि जब अर्ली एम्ब्रियो होता है तो उसमें हमारे पास जो हीमोपोइसिस होती है वो हमारे पास योक सैक में होती है, ठीक है। जो योक सैक होती है वो हमारे पास मीजोडर्म से डिराइव की होती है, और जो एम्ब्रियो में Haematopoiesis हो रही होती है शुरू में उसको कहते हैं प्रिमिटिव Haematopoiesis. उसके बाद स्टार्ट होती है डेफिनेटिव Haematopoiesis, और वो कहाँ पे होती है, वो होती है लीवर और स्प्लीन में। क्या होता है कि हमारे पास दो मंथ के बाद लीवर कंट्रोल लेना शुरू कर देता है, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता Haematopoiesis लीवर की तरफ चली जाती है और लीवर जो होता है वो सारे सेल्स प्रोड्यूस कर रहा होता है, ठीक है। और बर्थ के एक दो वीक्स बाद भी लीवर थोड़े थोड़े प्रोड्यूस करता रहता है। लेकिन जब हमारे पास सेवन मंथ होता है गेस्टेशन का, तो उसमें कहता है सेवन मंथ्स में जो Haematopoiesis होती है वो बोन मैरो में चली जाती है, ठीक है। और बोन मैरो सारे सेल्स बनाता है। जो मेन साइट्स होती है सेल्स की प्रोडक्शन की वो बोन मैरो ही होती है। तो बोन मैरो हमारे पास जो होता है वो शुरू शुरू में जो इन्फेंट्स होते हैं उनका सारा बोन मैरो जो होता है वो हिमेटोपोइटिक होता है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है, हमारे पास जो सेल्स होते हैं स्टेम सेल्स वो फैट सेल्स से रिप्लेस होना शुरू हो जाते हैं, मतलब वहाँ पे बोन मैरो में फैट्स आना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जो Haematopoiesis होती है ना वो सेंट्रल स्केलेटल तक लिमिटेड हो जाती है, ठीक है। उसके बाद जो Haematopoiesis होती है ना उससे भी ज़्यादा लिमिटेड हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे अडल्ट लाइफ में एज इंक्रीज़ करती जाती है Haematopoiesis बहुत कम साइट्स पे होती है, ठीक है। जैसे प्रोक्सिमल एंड्स ऑफ फीमर, ठीक है, और ह्यूमरस जो बड़ी वाली बोन्स होती हैं उनके प्रोक्सिमल एंड्स में, ठीक है, और वर्टिब्री वगैरह में होती है। तो हम इस चीज़ को बाद में एक दफ़ा देखते हैं, पहले हम लोग जर्नल इसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको एक दफ़ा पढ़ेंगे, ठीक है, और फिर हम एक दफ़ा रिव्यू करेंगे। तो हमारे पास स्टेम सेल्स क्या होते हैं? Those cells which have unique ability of asymmetric division. ऐसे सेल्स जिनके पास एसिमेट्रिक डिवीजन की एबिलिटी हो उनको कहते हैं स्टेम सेल्स। अब एसिमेट्रिक डिवीजन क्या होती है?
वन एसिमेट्रिक डिवीजन में क्या होता है, एक ग्रुप जो होता है सेल्स का वो क्या करता है, वो एक तरह के सेल्स प्रोड्यूस करता है और दूसरा ग्रुप दूसरी तरह के सेल्स प्रोड्यूस करता है। तो स्टेम सेल्स में क्या होता है कि one group of the stem cells produces its own population, मतलब एक ग्रुप जो है वो अपनी पॉपुलेशन को प्रोड्यूस करता है, the other group produces other cells, और जो दूसरा ग्रुप होता है वो दूसरे सेल्स प्रोड्यूस करता है। जैसे ये हमारे पास एक स्टेम सेल है, ठीक है, ये स्टेम सेल क्या होता है, ये दो में डिवाइड हो गया, ठीक है, ये वाला भी स्टेम सेल है और ये वाला भी स्टेम सेल है। इस स्टेम सेल से आगे क्या बनता है, स्टेम सेल बनता है, ठीक है, लेकिन ये वाले स्टेम सेल से आगे क्या बनेगा, एरिथ्रोब्लास्ट बनेंगे, ठीक है, एरिथ्रोब्लास्ट बनेंगे। तो हमारे पास क्या होगा, जब इसमें C S F colony stimulating factor डालेंगे तो ये वाला स्टेम सेल डिफ्रेंशिएट होके एरिथ्रोब्लास्ट बना देगा। तो इसको कहते हैं एसिमेट्रिक डिवीजन, क्योंकि स्टेम सेल्स ने अपनी पॉपुलेशन को मेंटेन रखना होता है, इसलिए वो फर्दर स्टेम सेल बनाते हैं और दूसरे सेल्स की पॉपुलेशन को भी मेंटेन रखना होता है, तो वो डिफ्रेंशिएशन के थ्रू क्या करते हैं, हमारे पास एरिथ्रोब्लास्ट बनाते हैं। तो हमारे पास अब देखेंगे एक्टिव और लेस एक्टिव बोन मैरो। एक दो तरह का बोन मैरो होता है, एक रेड बोन मैरो होता है और दूसरा येलो बोन मैरो होता है। जो रेड बोन मैरो होता है वो हमारे पास एक्टिव बोन मैरो होता है, मतलब ज़्यादातर जो Haematopoiesis होती है वो रेड बोन मैरो में हो रही होती है, और जो येलो बोन मैरो होता है वो लेस एक्टिव होता है क्योंकि वहाँ पे less haemopoietic stem cells present होते हैं। तो इसका आपको समझ आ गई है। तो हम देखते हैं आगे bone marrow sinuses. Bone marrow sinuses sinuses form a vessel system running radially from periphery toward the central longitudinal vein. इसका क्या मतलब है, हमारे पास जो साइनसिस होती है ना वो एक वेजल सिस्टम, मतलब ये एक वेजल्स का सिस्टम है, ठीक है, ये रेडियल की तरफ से पेरिफेरी की तरफ आती हैं, ठीक है, और फिर सेंट्रल लॉन्गिट्यूडनल, मतलब ये लॉन्गिट्यूडनल है, लॉन्गिट्यूडनल वेन में ड्रेन कर जाती है, मतलब उसमें चली जाती हैं, और इसको कहते हैं सेंट्रल साइनस। तो ये हमारे पास एक वेजल सिस्टम है, ठीक है, ये क्या करती है, रेडियल, ये रेडियल है, ठीक है, ये वाली साइड रेडियल है और ये रन करती हुई कहाँ आ जाती है, पेरिफेरी की तरफ, और किस में ड्रेन करती है, सेंट्रल साइनस में, और वो, वो किस में, वो क्या होती है, वो हमारे पास वेन में होती है, ठीक है, ये सेंट्रल साइनस वेन वाली जो साइनस है उसको सेंट्रल साइनस कहते हैं, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, कोर्टेक्स है, ठीक है, बोन्स का कोर्टेक्स वाला पार्ट है, जो बाहर वाला होता है उसको कोर्टेक्स कहते हैं और जो अंदर वाला होता है उसको हम मेडुलरी पार्ट कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास मेडुलरी वस्कुलर साइनसिस होती हैं, ठीक है, जो ये मेडुला में जो साइनसिस होती हैं उनको मेडुलरी साइनसिस कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये अंदर वाली साइड पे और ये बाहर वाला पोर्शन है तो इसको हम कॉर्टिकल कहेंगे। तो इनके बीच में क्या आते हैं, हीमोपोइटिक प्रिकर्सर सेल्स होते हैं, ठीक है, जो हेमो Haematopoiesis कराते हैं, और इसके साइड पे एंडोथेलियल सेल्स और एडवेंटिशियल रेटिकुलर सेल्स भी होते हैं।
आगे हम देखते हैं long term hematopoietic stem cells और short term hematopoietic stem cells. Long term hematopoietic stem cells होते हैं हमारे पास are able of self renewal, और हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास सेल्फ अपना सेल्फ रिन्यूअल कर सकते हैं, मतलब एक जो सेल है वो फर्दर सेल्स प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है, और अपनी पॉपुलेशन को मेंटेन रख सकता है। Long term hematopoietic cell cells must persist for the lifespan of the organism to perpetually replenish the hematopoietic system. कहते हैं कि जो long term hematopoietic stem cells होते हैं ना, वो ऑर्गेनिज्म के पूरे लाइफ स्पैन तक रहते हैं, मतलब एक ऑर्गेनिज्म का जितना भी लाइफ का एज है वो उस एज में उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं और हमारे पास उसका हेमेटोपोइटिक सिस्टम को रिप्लेनिश करते रहते हैं। मतलब अगर सेल्स मरते रहते हैं टाइम के साथ साथ, ठीक है, तो जो लॉन्ग टर्म सेल्स होते हैं वो उनको रिप्लेस करते रहते हैं और न्यू सेल्स जनरेट करते रहते हैं, ठीक है। आगे हम देखते हैं short term hematopoietic stem cells are only able to sustain hematopoiesis in the short term, ठीक है, मतलब शॉर्ट टर्म का क्या मतलब है, ये सिर्फ थोड़ी देर के लिए ही हेमेटोपोइसिस करा सकते हैं, ये लाइफ स्पैन के लिए नहीं होते, ठीक है, ये कुछ देर के लिए हेमेटोपोइसिस कराते हैं। तो अब हम देखेंगे प्रीमिटिव हेमेटोपोइसिस क्या होती है। In first few weeks of gestation the yolk sac is transient site of hematopoiesis. मतलब जो योक सैक होती है ना वो हमारे पास कुछ देर के लिए हेमेटोपोइसिस करा कराती है, ठीक है, उसको कहते हैं हम जो प्रिमिटिव हेमेटोपोइसिस। और किससे वो जनरेट होती है, मीजोडर्म से, क्योंकि योक सैक जो होती है वो मीजोडर्म से डिराइव की हुई होती है, ठीक है। और एयोटा, गोनेड्स और मीजोनेफ्रोस ये भी पार्टिसिपेट करती हैं प्रिमिटिव हेमेटोपोइसिस में। तो हमारे पास क्या होता है कि डेफिनेटिव हेमेटोपोइसिस कब होती है, एम्ब्रियो में, ठीक है, जब एम्ब्रियो बन जाता है तो उसमें डेफिनेटिव हेमेटोपोइसिस स्टार्ट हो जाती है। शुरू शुरू में क्या आता है, शुरू शुरू में जो हेमेटोपोइसिस होती है ना वो हमारे पास योक सैक में हो रही होती है, ठीक है, कुछ वीक्स तक योक सैक में होती है, उसके बाद जो लीवर में स्टार्ट हो जाती है। टू मंथ्स के बाद लीवर प्रॉपर कंट्रोल कर लेता है, ठीक है, हेमेटोपोइसिस टोटली लीवर और स्प्लीन में होती है, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है हमारे पास हेमेटोपोइसिस बोन मैरो में शिफ्ट हो जाती है। तो definitive hematopoiesis it is derived from hematopoietic stem cells, ठीक है, ये हमारे पास हेमेटोपोइटिक स्टेम सेल्स से होती है और मेनली ये कहाँ पे होती है, बोन मैरो और थाइमस में, ठीक है। अब हम देखेंगे हिमेंजियोब्लास्ट क्या होते हैं। Common precursors of endothelial and hematopoietic stem cells are called hemangioblast. मतलब ऐसे प्रिकर्सर्स जो हमारे पास एंडोथीलियल सेल्स भी प्रोड्यूस करते हैं और हेमेटोपोइटिक स्टेम सेल्स को भी प्रोड्यूस करते हैं, उन्हें हम हेमेंजियोब्लास्ट कहते हैं। और ये कहाँ कहाँ पे होते हैं, हमारे पास लीवर में होते हैं, स्प्लीन में होते हैं और बोन मैरो में होते हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ पे होती है Haematopoiesis वहाँ वहाँ पे ये लोग प्रेजेंट होते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे एक्स्ट्रा मेडुलरी Haematopoiesis, ठीक है। नॉर्मली जो Haematopoiesis होती है वो मेडुलरी होती है, लेकिन हमारे पास कुछ केसेस में जब कोई बीमारी होती है, ठीक है, या हमारे पास एक्रोमेगली होती है, या कुछ भी जिसमें हमारे पास क्या होता है Haematopoiesis शिफ्ट हो जाती है लीवर और स्प्लीन की तरफ, उसे कहते हैं एक्स्ट्रा मेडुलरी Haematopoiesis, ठीक है। Haematopoiesis is the formation and activation of blood cells outside the bone marrow, मतलब जो भी Haematopoiesis बोन मैरो के बाहर हो रही है उसको एक्स्ट्रा मेडुलरी Haematopoiesis कहेंगे, ठीक है। As a response of hematopoietic stress caused by microbial infections. ये होती क्यों है? जब भी कोई माइक्रोबियल इन्फेक्शन होता है ना, तो उसके रिस्पॉन्स में हमारे पास क्या आता है, Haematopoiesis लिवर और स्प्लीन में भी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं, ये हमारे पास बोन मैरो है, ठीक है, ये इन्फेंट का है जिसकी एज है ज़ीरो टू वन ईयर्स, ठीक है। और ये क्या है, ये चाइल्ड का बोन मैरो है, ठीक है, और इसकी एज है वन टू टेन ईयर्स। और ये अडल्ट की बोन है जिसका बोन मैरो ट्वेंटी ईयर्स, मतलब अडल्ट की एज कितनी है, ट्वेंटी ईयर्स है। तो जो हमारे पास इन्फेंट है उसके सारा bone marrow red bone marrow, ठीक है, उसमें येलो बोन मैरो नहीं है, और मतलब सारा जो बोन मैरो है वो फंक्शनल है, मतलब Haematopoiesis करा रहा होता है। लेकिन क्या होता है, जब हमारे पास वन टू टेन ईयर एज होती है तो क्या होता है, एज बढ़ने के साथ साथ जो बोन मैरो होता है उसमें क्या होता है, येलो बोन मैरो आना शुरू हो जाता है, जिसमें फैट सेल्स वगैरह होते हैं, जैसे कि यहाँ पे सेंटर से शुरू होता है और बाहर की तरफ फैलता जाता है, ठीक है। मतलब सेंटर से ये स्टार्ट होगी येलो बोन मैरो आना और ये आहिस्ता आहिस्ता फैलता जाएगा, ठीक है। और हमारे पास क्या होता है, जब अडल्ट हो जाता है तो उसके सिर्फ प्रोक्सिमल एंड पे, ठीक है, ये प्रोक्सिमल एंड है बोन का, तो ये फीमर है हमारे पास, ठीक है, और इसके सिर्फ प्रोक्सिमल एंड पे ही Haematopoiesis हो रही होगी, मतलब जी ऊपर वाला एंड, ठीक है, इसको हम प्रोक्सिमल कहेंगे, ठीक है, और जो ये वाला सारा पार्ट है नीचे वाला, इसको हम डिस्टल कहेंगे। तो हमारे पास क्या होगा, अडल्ट में जो Haematopoiesis होगी वो सिर्फ प्रोक्सिमल पार्ट्स में होगी, उसमें बाकी सारा जो बोन मैरो होगा वो येलो बोन मैरो से रिप्लेस हो जाएगा और Haematopoiesis बहुत लिमिटेड होगी।